भारत के पहले आदिवासी कार्डिनल बनने का गौरव हासिल करने वाले फादर तेलेस्फोर पी टोप्पो नहीं रहे। आज दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर उनका निधन हो गया। वे मांडर के कांस्टेंट लिवेंस अस्पताल में भर्ती थे। उनके फेफड़े में पानी भर जाने के बाद उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उन्हें ranchi के संत मैरी चर्च में सात अक्टूबर को दफनाया जाएगा। फादर तेलेस्फोर पी टोप्पो भारत के पहले आदिवासी थे जिन्हें ईसाई मिशनरी में कार्डिनल बनने का गौरव हासिल हुआ था। मिशनरी में सर्वोच्च धर्मगुरु पोप के बाद कार्डिनल का दर्जा ही सबसे ऊंचा होता है। तेलेस्फोर पी टोप्पो कार्डिनल के पद से 24 जून 2018 को रिटायर हुए थे। इसके बाद उन्हें 1 सितंबर को खूंटी के उलीहातू स्थित महागिरजाघर में आराम करने के लिए रखा गया था। उन्होंने यहाँ महागिरजाघर निर्माण का स्वप्न देखा था और उसे पूरा भी किया। उन्होंने यहाँ रहने की इच्छा भी जाहिर की थी। फादर किशोर टोप्पो और सिस्टर इमाकुलातु कुल्लू डीएसए की देखरेख में उन्हें वहीं रखा गया था। ढलती उम्र की वजह से फादर टोप्पो का स्वास्थ्य बिगड़ने लगा तो उन्हें वहां से करीब 25 मीटर की दूरी पर स्थित संत अन्ना वृद्धाश्रम में रखा गया। वहां कुछ दिन बिताने के बाद इसी साल फादर टोप्पो को बेहतर देखभाल के लिए मांडर के कांस्टेंट लिवेंस अस्पताल में भर्ती किया गया था। फादर तेलेस्फोर पी टोप्पो के नाम उपलब्धियों की फेहरिस्त है। उनका जन्म 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को गुमला के चैनपुर में हुआ था। अपने पिता के 10 बच्चों में से उनका स्थान आठवां था। उन्होंने अपनी कॉलेज की पढ़ाई सेंट जेवियर्स कॉलेज और धर्मशास्त्र की पढ़ाई रोम के पॉन्टिफिकल अर्बेनियन यूनिवर्सिटी से की। उन्हें 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को बिशप फ्रांस वॉन स्ट्रैंग की ओर से पुजारी नियुक्त किया गया। तेलेस्फोर पी टोप्पो को 21 अक्टूबर 2003 को पोप जॉन पॉल द्वितीय की ओर से कार्डिनल बनाया गया था। कार्डिनल चुने जाने पर उन्होंने कहा था कि कार्डिनल की उपाधि भारत में जनजातीय चर्च के लिए विशेषता का प्रतीक और इसके विकास की मान्यता है। वर्ष 2005 में आयोजित पोप कॉन्क्लेव में उन्होंने निर्वाचक की भूमिका निभाई थी। इस कॉन्क्लेव में जोसेफ रैटजिंगर को पोप बेनेडिक्ट सोलहवें के रूप में चुना गया था। वह उन कार्डिनल निर्वाचकों में से एक थे जिन्होंने वर्ष 2013 के पोप कॉन्क्लेव में हिस्सा लिया था, जिसमें पोप फ्रांसिस का चयन किया गया था। रोमन कैथोलिक चर्च के सबसे बड़ी संस्थान Catholic Bishop Conference of India CBCI और Conference of Catholic Bishop of India CCBI के वे अध्यक्ष भी रह चुके थे। फादर तेलेस्फोर पी टोप्पो बहुभाषाविद थे। हिंदी के अलावा वे सादरी, मुंडारी, अंग्रेजी और इतालवी भाषा भी जानते थे। कार्डिनल के रूप में वे जबरदस्त लोकप्रिय रहे और हमेशा खुद को जनता की सेवा के लिए समर्पित रखा। उनका कार्डिनल के तौर पर कार्यकाल मसीही लोग कभी भूल नहीं पाएंगे।
IDTV indradhanush.